प्रश्ण है जीरो डिग्री ग्रीन वीच पर समय दोपहर का एक बजा है तो शाम का छे कहां बजा होगा अब देखिए सबसे पहले यह जान लीजिए कि ग्रीन वीच जीरो डिग्री से पूर्वी भागों में समय आगे होगा अर्थात जो समय ग्रीन वीच पर होगा उसके आगे का समय ही ग्रीन वीच से होगा इस बात को फिर से समझते हैं हमें समय दिया गया है जीरो डिग्री पर दोपहर का एक बजा है तो इससे निशकर्ष निकला कि जीरो डिग्री पर जो समय हो रहा है उससे आगे का समय ग्रीन वीच से पूर्वी भाग में और ग्रीन वीच से पश्चिम के भाग में ग्रीन व ग्रीन विच से आगे का समय पूर्वी भाग में होगा। अब अगर यह कहें कि भारत के मानक समय साड़े 82 डिगरी पर दोपहर का एक बजा है तो शाम का छे कहां बजा होगा। तो याद रहे भारत के मानक समय साड़े 82 डिगरी के पूर्वी भाग में समय आगे होगा और भारत के मानक समय साड़े 82 डिगरी के पश्चिम भाग में समय पीछे होगा। अभी वहाँ दोपहर का एक नहीं बजा होगा। तो बात को समझिए, समय जो भी दिया गया हो, जिस देशांतर डिग्री से ठीक उसी देशांतर के पूर्वी भाग में घड़ी आगे होगी और पश्चिम के भाग में घड़ी पीछे होगी, क्योंकि प्रत्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घुमती है, अर्थात, समय पहले पूर्वी भाग में हो जाएगा, उसके बाद समय पश्चिम की ओर होता जाएगा, अब प्रश्ण पर आते हैं, जीरो डिग्री ग्रीन वीच पर दोपहर का एक बजा है, तो शाम का छे कहां बजा होगा, यानि समय आगे निकल गया होगा, तो सबसे पहले तो यह जान जीए कि शाम का छे उर्वी भाग में होगा, अब देखते हैं कितने डिग्री देशानतर पर छे बजा है, तो पंदर डिग्री का एक घंटा होता है, सबसे पहले अंतर घंटों का करेंगे, एक बजे से छे बजे के बीच में कितने घंटे का अंतर होता है, तो आंसर हमारा पाँच घंटे का आता है अब एक घंटे में 15 डिगरी होता है तो पाँच घंटे में सीधे सीधे 75 डिगरी देशांतर हो जाएगा अर्थात 75 डिगरी पूर्वी देशांतर पर शाम का 6 बजा है अब चलिए इसी बात को हम एक घड़ी के माध्यम से समझते हैं इस प्रकार से ह हमने एक घड़ी बना ली है, जिसमें यहां पर बारा है, यहां पर छे है, यहां तीन है, यहां नो है, अब समय गया है कि ग्रीन वीच पर एक बजा है, तो एक यहां पर है, दो हो गया, तीन, चार, पांच और छे, एक यहां पर बजा है, तो पूछा जा रहा है कि शाम का छे कहां बजा होगा तो जाहिर सी बात है कि दोपहर का एक यहां पर बजा है और शाम का छे यहां बजा है तो अंतर देखे कितना है यहां से हो गया एक घंटा दो घंटा तीन चार पाँच तो टोटल पाँच घंटे का अंतर है अब सीधे सीधे समझिए यहां से यहां तक पंद डिग्री 15 डिग्री बराबर होता है एक घंटा तो अब देखिए एक 0 डिग्री पर बजा है यानि कि 0 डिग्री ग्रीन वीच पर एक बजा है तो 15 डिग्री यहां पर हो गया फिर 30 डिग्री यहां पर हो गया 45 डिग्री यहां पर हो गया 60 डिग्री यहां पर हो गया और 75 डिग्री यहां पर हो गया यानि कि 75 डिग्री जहां पर होगा वहां पर 6 बजा है तो 6 यहां पर बजा है और दोपहर का यहां पर हो रहा है तो घड़ी इस प्रकार से आएगी तो यहां पर 6 शाम का बज़ेगा और हम देखते हैं कि यहां से 15, 30, 45, 60 और 75 होता है तो 75 डिग्री पर हमारा 6 शाम का बज़ा होगा तो यहां से हम आगे की और जब बढ़ेंगे 75 जहां पर डिग्री होगा तो वहां पर शाम का 6 बज़ा होगा अब देखते हैं कि इधर इधर छे कहां बजा होगा अगर हम इस घड़ी को यहां से पीछे की और घूमते हुए ले जाते हैं तो सुबह का यहां पर छे बजा है तो अब हम यह देखते हैं कि सुबह का छे कहां बजा होगा तो सुबह के छे के लिए हम देखते हैं अब देखते हैं कि अंतर कितना है? अंतर हो गया 1 घंटा 2, 3, 4, 5, 6 और 7 टोटल 7 घंटे का अंतर है तो 1 घंटे में होते हैं 15 डिगरी तो 7 घंटे में कितने हो जाएंगे? 15 सत्य 105 यानि कि 105 डिग्री पश्चिमी गोलार्ध में सुबै का 6 बजा होगा जब हम इधर की ओर 105 डिग्री पर आते हैं तो वहाँ पर सुबै का 6 बजा होगा जिसमें ये 0 डिग्री ग्रीन विच का इस्थान है झाले की ओर आते हैं तो वहाँ जाते हैं